इस वीडियो में हम actually keyword research करेंगे और देखेंगे कि जब हम research करते हैं Google keyword panel tool में तो हमें क्या result मिलता है सुर्ट्स ये बात याद रखिएगा कि हो सकता है Google आपको different results दिखाए और जो आप यहां देखें स्क्रीन पर वो different results हो उसमें keyword के level पर difference नहीं होगा लेकिन हो सकता है searches के level पर difference हो जाए जैसे कि आप देख रहे हैं कि अगर हम mobile phone search करें तो ये results आते हैं तो अब इस results को देखते हैं कि एक्चुली results क्या आए हैं पाकिस्तान में mobile phone की searches कीगे हैं तो मुझे ये keyword के results गूगल ने दिये हैं और मैं इसको तरह one by one browse करने की कोशिश करूँगा और देखूँगा कितने keywords मेरे business से related हैं तो सबसे पहले मुझे वो mobile phone दिखा रहा है फिर cell phone फिर phone, mobile phone deals, new mobile phone, online mobile और करते करते तकरीपन वो मुझे बता रहा है कि तकरीपन 738 results हैं उसके पास जो कि आप अपने screen पर देख सकते हैं Google उपर दिखा रहा है इसके असान करने के लिए मुझे अगर ये पता करना है कि सबसे जो highest search keywords हैं वो सबसे उपर आ जें तो मैं क्या करूँगा, कि मैं Google के इस keyword tool के ओपर जो second panel है, जो second column है, average monthly searches का column उसके ओपर मैं click करूँगा और वो उसको highest to lowest sort कर देगा मतलब ये ही कि जो सबसे ज़्यादा search होने वाली keywords हैं वो उनको उपर ले आएगा और जो उससे कम search होने वाली keyword है, वो आइससा इससा वो उसको बतद्रीच नीचे show करेगा तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि phone सबसे ज़्यादा generic है, लेकिन सबसे ज़्यादा search होने वाली keyword है अब चुके Google range देता है, 10,000 से 100,000, मतलब कि 10,000 से 1,000,000 तक तो हमें ये नहीं पता चलता कि कितने keyword number one पे हैं तो इस वक्त मैं देख सकता हूँ कि तकरीबन 5-6 keyword जो टॉप पर हैं वो एक ही range में fall करते हैं जो के 10,000 से 1,000,000 की range है तो हमें इसके साथ बस ये अंदाजा करना है कि हमाई लिए कौन से keyword बेतर है और अगर आपको याद हो, तो हमने जिकर किया था कि किस तरह से short tail keyword और long tail keyword में difference होता है short tail keyword में हमें clarity नहीं मिलती, लेकि long tail keyword में clarity मिलती है कि user क्या demand कर रहा है और क्या नहीं कर रहा है तो मैं अगर इसको देखूँ, तो phone अगर कोई search करता है तो मुझे बिलकुल idea नहीं है, या आपको बिलकुल idea नहीं होगा कि phone search करने वाला असल में चाहता क्या है वो फून की वीडियो चाहता है वो फून की खरीदना चाहता है या इसका फून तूट गिया है तो हजार किसम की पॉस्टिबिलिटिज हो सकती है तो हमें इस तरह के शॉर्ट टिल कीवर्ड से बचना इसलिए जरूरी है क्योंकि हमें नहीं समझा जाती कि ये कीवर्ड हमें अल्टिमेटली कैसे फाइदा देंगे लेकिन अगर मैं थोड़ा सा नीचे जाओं तो आप देखेंगे कि नोकिया मॉबाइल दूसरे नमबर पर आ रहा है और मॉबाइल फून और सैमसंग मॉबाइल भी टॉप रैंकिंग कीवर्ड में है मतलब कि सबसे ज़्याद सेच होने वाले कीवर्ड में से शुमार होता है इनका जैसे से आप नीचे जाएंगे आपको मजीद फून मिलेंगे जिसमें कमपेर फून का एक कीवर्ड है, बेस्ट अंड्रॉइड फून है, आइफ़न मॉबाइल है और इसना करते करते नीचे तकरिवन 700 से ज़्यादा ये कीवर्ड अवेलेबल हैं अब ये वो डेटा है जो हमें हल्प करेगा हमारी वेबसाइट को बिल्ड करने में ज्योंकि हम मजीद दिक्र करेंगे बाद में सबसे पहले काम आपने ये करना है कि इस डेटा को सेव करना है अब आपको ये Google जो data देगा इसको हम download कर लेंगे जो के Excel के format में download हो जाएगा इसको download करने के लिए आपको टॉप में देखना है कि वहाँ पर download keyword ideas के नाम से एक option है आप उसको click करेंगे तो Google आपके ये keywords download कर लेगा जैसे आप इसको download करेंगे तो ये Microsoft Excel के format में आपको मिल जाएगा और अगर आप इसको open करना चाहें तो आप इस पर click करेंगे और ये आपके सामने एक file open हो जाएगी जिसमें सारे के सारे keywords जो Google ने आपको show किये थे वो उसमें available होंगे जैसे कि आप देख सकते हैं जो data मेरे पास Google आड टूल में available था वो ही data मुझे Excel शीट में भी available है फिलहाल मुझे इस data से कुछ नहीं करना हमारा अभी पहला मकसद मजीद keywords find करना है आप चुकर एक business run कर रहे हैं आपकी एक product नहीं है और अगर आपकी एक product है भी हर product को user different angles से search करता है तो वो different angles क्या है अगर मैंने एक keyword search किया है mobile phone तो हो सकता है कोई इसको ये भी लिख रहा हो mobile phone prices तो मैं अब ये जानना चाहूंगा कि अगर लोग mobile phone prices search करें तो वो उसके against Google मुझे क्या result show करता है मैं अपने अब query change करूंगा और इसको mobile phone को delete करके mobile phone prices लिखूंगा तो जिए मैं इससे लिखूंगा क्योंकि मुझे लगता है कि अगर मेरा customer mobile phone खरीदना चाहता है तो mobile phone भी search कर रहा होगा लेकिन जिसकी जेब में पैसे हैं तो prices भी धूंड रहा होगा तो prices धूंडने वले वो लोग हैं जो possibility है जा हम उसको अजियूम कर सकते हैं कि शायद वो खरीदने की घर से prices का word साल लिखेगा और उसको buy करने की घर से आपकी वेब्सट पे भी आएगा जैसे मैं इसको mobile phone prices को लिखके search करूंगा Google मुझे data नया शो करेगा और अब ये data change हो गया है इसमें बहुत सारे possibilities हैं कि keywords overlap हो रहे होंगे यहनि कि जो पहले आपने data search किया वो data इसमें repeat हो सकता है क्योंकि Google आपको ये ideas के तोर पर देता है अब Google को ये नहीं पता कि आप भी पहले भी search कर चुके है कि आप ये बाद में भी search करेंगे तो आपका ये काम है कि आपको जितने भी ideas मिलते हैं आप उसको download करते जाएं बाद में हम इसको अपनी मर्जी के मताबिक बेहतर करेंगे बज़ाए इसके कि मैं one by one इसको discuss करूं मैं करूंगा ये कि मैं इस पर click करूंगा download keyword ideas और ये फाइल भी मैं अपने पास save कर लूँगा अब चुके मुझे इसको याद रखना है कि मैंने कौन सी फाइल किस नाम से download की है तो मैं हर फाइल का नाम change करता जाऊंगा और उस फाइल का नाम उस keyword के against मैं लिख लूँगा ताके मुझे ये याद रहे कि कौन सी फाइल किस keyword के against सर्च की थी और किस keyword का कौन सा result आया था और जब आप ये save कर लेंगे तो आपने ऐसे ही मज़ीद keyword सर्च करते जाना है जो के आपको लगेगा कि आपकी business related है आप वो keyword लिखते जाएंगे और उसके against उसको download करते जाएंगे ताके आपको एक पूरी picture clear हो जाए कि अगर कोई mobile phone prices लिख रहा है या mobile phone prices in lahore लिख रहा है या खाली mobile phone लिख रहा है तो वो किस तरह से result vary करेगा और हम मजीद डिस्कस करेंगे कि इस data को जब हम हासिल कर लेंगे तो उसके बाद हमने इसको कैसे आगे use करना है